तो कहीं ना कहीं Sanjay Raut company and Sanjay Raut family, मैं कंपनी वर्ड इसलिए इस्तेमाल करूँ क्योंकि संजय राउत के साथ बहुत सारे लोग मिले हुए हैं। कभी भी कोई भी घोटाला होता है, कोई भी कांड होता है, छोटा सा भी बोलेंगे चोरी भी होती है ना, तो एक बंदा ताला खोलता है, एक बंदा घर में घुसता है और एक बंदा देखता है कहीं देख तो ले मुझे इधर उधर देख तो नहीं रहा, ठीक है। तो सेम ये भी जब घोटाले हुए हैं तो बहुत पूरी क-, संजय राउत एंड कंपनी मिली पड़ी है, ठीक है। उन सबकी मुश्किलें होने वाली हैं, तगड़ी हवा होने वाली है इनकी टाइट। अभी कंडीशन संजय राउत की है ना, तो उनकी वाइफ को भी बैग बांध लेना चाहिए और उनकी भी तैयारी अब अंदर की चलने वाली, क्योंकि दोनों एक ही, कहते हैं ना, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जब आपने खाया है घोटाले का पैसा तो आपको भुगतना भी पड़ेगा, आपसे कोई नहीं डरता। आपने घोटाले किए हैं, इस वजह से जेल में हो, इस वजह से ED आप पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है और इस वजह से आप अभी न्यायिक हिरासत में हो और आपकी बीवी भी जा सकती है।
पात्रा चौल घोटाले में संजय राउत के लिए चार दिन की और कस्टडी में भेज दिया है, वो भी ED की। और वहीं दूसरी तरफ ED ने संजय राउत की बीवी को भी इसी पूरे घोटाले में समन भेजा है। किस तरीके से देख रही हैं मैम इस कोर्ट के फैसले को जिसमें रिमांड बढ़ा दी गई है संजय राउत की?
देखिए, सबसे पहले एज एन एडवोकेट अगर मैं बताऊं तो ये कोर्ट का बड़ा सर-, अ, सराहनीय, अ, स्टेप है कि उनकी जुडिशल कस्टडी जो बढ़ाई गई है, ठीक है, न्यायिक हिरासत जो बढ़ाई गई है जिसे बोलते हैं। सबसे पहली बात तो मुझे एज एन पर्सनल अगर लेवल पे जाऊं तो चार दिन की ना करके इनको एकदम लंबा सा समय जो पंद्रह दिन का जो जनरली होता है, इनको पंद्रह दिन की जुडिशल कस्टडी में इनको भेजना चाहिए था। क्योंकि जिस तरह से आप अगर इनका सिनेरियो देखेंगे ना, जिस, जिस तरह से ये सरकार जब बनी थी और अब तक और जब तक हट चुकी है, इसने क्या-क्या तमाम घोटाले करे हैं। तो एक दिन की, चार दिन की, पाँच दिन की इनकी हिरासत से कुछ नहीं होगा। इनको कम से कम स्टार्टिंग में पंद्रह दिन की न्यायिक हिरासत में जाना चाहिए था, जिससे क्योंकि देखिए अगर बार-बार आकर अगर हिरासत मांगती है तो कहीं ना कहीं कोर्ट का समय भी बर्बाद होता है और कहीं ना कहीं इसमें पैसा भी लगता है। तो इससे अच्छा डायरेक्ट ही क्यों ना मांग ली जाए।
एक तरफ संजय राउत की बीवी को भी भेजा गया है इस पूरे मामले में ED की तरफ से समन, और ये मामला है एक हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए का। कितनी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं संजय राउत की बीवी की, क्योंकि पहले भी पूछताछ कर चुकी है उनसे।
देखिए, जितनी मुश्किल है इस टाइम पे संजय राउत की बढ़ी है ना, सेम मुश्किल है उनकी वाइफ की भी बढ़ने वाली है। क्योंकि कहते हैं ना, जब आप चोरी करते हो, डकैती करते हो, कोई भी घोटाले में आते हो, तो जो भी आपके साथ होता है सेक्शन चौंतीस के अकॉर्डिंग उस पर भी वही धाराएं लगती हैं, वही सब कुछ होता है। अगर आपने किया है, अब तो अगर की तो बात भी नहीं आती, क्योंकि इ-, अगर आप इनका दोबारा से बोलूँगी, अगर आप इनका सिनेरियो देखेंगे ना, इनके नेता लोग क्या कर रहे हैं, कहीं टूट रहे हैं, कहीं जेलों में पड़े और अब तक भी जेलों में पड़े हैं, ठीक है। तो जो अभी कंडीशन संजय राउत की है ना, तो उनकी वाइफ को भी बैग बांध लेना चाहिए और उनकी भी तैयारी अब अंदर की चलने वाली, क्योंकि दोनों एक ही, कहते हैं ना, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जब आपने खाया है घोटाले का पैसा तो आपको भुगतना भी पड़ेगा।
वहीं संजय राउत को बचाने के लिए तमाम नेता ये कह रहे हैं कि Modi सरकार ED की कार्रवाई करवा रही है, क्योंकि वो डर गए हैं संजय राउत से।
संजय राउत है कौन?
क्या डर जाएंगे और क्यों डरेंगे? कोई भी गवर्नमेंट हो, हम Modi ही गवर्नमेंट क्यों बोले, कोई भी गवर्नमेंट अगर, अ, इस टाइम पे होती, एग्जीक्यूशन बॉडी के अंदर होती, जो इस टाइम पर, अ, शासन होता, तो वो भी यही करती, ठीक है। तो सेम में अब इस टाइम पे क्या है, इस टाइम है BJP में, तो अगर आपने घोटाले किए हैं और अब आपके घोटालों का कहते हैं ना भांडा आज फूट रहा है, BJP गवर्नमेंट ने तो BJP ने कर दिया आपके साथ। मैं तो यही बोलूंगी जो पात्रा जो चौल घोटाला है ये सब जने जानते हैं, अ, बंदा आज भी जेल में है, चीजें निकल के आई हैं, क्या वो सब Modi ने की है? आपने खा लिया, घोटाले कर लिए, अब आपकी इस गवर्नमेंट में सारे चिट्ठे खुल रहे हैं, आपके राज खुल रहे हैं, तो आपको लग रहा है Modi ने कर दिया। क्यों डरेगा आपसे कोई भी बंदा? क्यों आपसे Modi का, आपसे आम जनता नहीं डरती? आपसे आम जनता डर, Modi की तो बात अलग है और या BJP सेल की बात अलग है या BJP की बात अलग है, आपसे कोई नहीं डरता। आपने घोटाले किए हैं, इस वजह से जेल में हो, इस वजह से ED आप पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है और इस वजह से आप अभी न्यायिक हिरासत में हो और आपकी बीवी भी जा सकती है।
अ, मैम, यहीं पर अगर हम बात करें संजय राउत की, आज जब पूरे इस मामले को लेकर पीएमएलए कोर्ट में सुनवाई चली, पहले भी तीन दिन की कस्टडी में रह चुके हैं संजय राउत। संजय राउत ने कहा कि मुझे एसी वाला कमरा दिया जाए।
देखिए, वो जेल है, अपराधी के लिए आप स्पेशल ट्रीटमेंट दोगे तो कोई जेल कोई वीआईपी तो है नहीं, जैसे हॉस्पिटल होते हैं ना प्राइवेट गवर्नमेंट, हम लोगों ने कैटेगरी बना दी है, फाइव, फाइव स्टार, अ, हॉस्पिटल हो गए चीज़ें, तो जेल ना ही तो फाइव स्टार है ना वन स्टार है। अगर आपने अपराध किया है तो आपको जेल जाना पड़ेगा और आपको वही ट्रीटमेंट मिलेगा आम जो कैदियों को मिल रहा है। आपने स्पेशल, और मैं तो ये सोच के हैरान हूँ कि इनके पास हुआ कैसे ना, बोल, बोल भी कैसे रहे कि मैं एसी के रूम में रहूंगा। आपने अगर एसी वाले रूम जैसे काम किए होते ना तो शायद आप इस टाइम पर ना जुडिशियल कस्टडी के अंदर नहीं होते, न्यायिक हिरासत में नहीं होते, जो आपसे बार-बार मांगी जा रही है। और आपको अभी तो आप आती जाइए लाइन पे, अभी एसी की डिमांड कर रहे हैं, फिर खाने की डिमांड करेंगे, फिर मैं तो ये सोच के हैरान हूँ कि ये अभी से क्यों, ये, इन, ये क्यों बोल रहे हैं कि मैं एसी वाले रूम में रहूंगा? क्या इन्होंने ऐसा काम किया एसी वाले रूम में रहने वाला? अगर एसी वाले रूम में रहने वाला काम किया होता तो शायद ये अपने घर में होते, अपने जो पांच स्टार फाइव स्टार जो इनका घर है, जो भी व्हाटएवर जिस भी टाइप का, मैं ऐसे नहीं इस पर टिप्पणी करूंगी पर्सनल, तो वो उसमें रहते ना, अपने बेड पे सोते आराम से। आपने कांड किया है तो आप किस, अ, किस मुद्दे से, किस वजह से आप, आप अपना क्या बोलते हैं, आप एसी वाला रूम मांग रहे हो। आज ये एसी वाला रूम मांग रहे हैं, कल को बहुत अच्छा खाना मांगेंगे। तो सर आपने अपराध किया है, आप आम कैदियों के साथ ही रहोगे और आम कैदी वाले रूम में ही रहोगे, जैसे कि चलता आ रहा है और होता रहेगा।
ED की इस गिरफ्तारी को लेकर uddhav thackeray, जो कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा कि एक सच्चा शिवसैनिक है, है वो संजय राउत और इसीलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया है। और वहीं पुष्पा मूवी जो भी कुछ दिन पहले आई थी उसका भी डायलॉग मारा महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री uddhav thackeray ने और कहा कि पुष्पा यानी कि संजय राउत कभी झुकेगा नहीं।
हाँ, तो वही तो, झुका तो नहीं है वो। अगर झुक गया होता, मैं आप आज ये मैसेज आम जनता से पूछूं, अगर झुक गया होता क्या घोटाले पे घोटाला, घोटाले पे घोटाला करता रहता?
आज वो पुष्पा राज ही है और वो झुकेगा नहीं। अब हम सब जनता को एकजुट होके बोलना चाहिए कि अब हम नहीं झुकेंगे, अब हम कोई और घोटाला नहीं सहेंगे। अगर फिर भी महाराष्ट्र की जनता उसको सपोर्ट करती है, उसका साथ रहती है, तो फिर जैसा चलता आ रहा है ना आपके साथ वही चलता रहेगा। घोटाले पे घोटाला आप बियर करते रहोगे। हमारे गाढ़े खून की कमाई वो लोग क्यों ले जाएं, उनके पास क्या अधिकार है? और जैसे अभी आपने बोला कि पैसे वो मांग रहा है, ऐसा एसी मांग रहा है, तो भाई ये सब भी तो हमारे पैसों से जा रहा है। गवर्नमेंट अगर कोई, कोई भी पैसा ले रही है, वो आपका पैसा है, मेरा पैसा है, आपका, हम सब जनता का पैसा, हम लोग टैक्स पे कर रहे हैं तभी तो उनके पास जेब से पैसा है। सरकार तो कोई स्पेशल नहीं कमा रही ना। तो आप हम सब का पैसा इस जगह लगा रहे हो, घोटाले पे घोटाला, घोटाले पे घोटाला, घोटाले पे घोटाला। आपने एक आम जनता वहां से उनके लैंड परचेज करके आपने उसकी सेल कर देते हो, बेच देते हो। आपसे कहते ना घटिया इंसान जिंदगी में कोई नहीं होगा। वो एक बार करके ना, जब आप एक कोई गलत काम करते हो तो आपको लगता है कि नहीं हमने गलत काम किया। जिस बंदे को आदत हो जाती है ना गलत काम करने की, घोटाले पे घोटाला करने की, तो उस जैसे अभी उनका उन Shiv sena का बिल्कुल महाराष्ट्र में कोई भी नहीं सोच सकता था। अगर हम आज से एक साल पहले या दो साल पहले चले तो जनरली लगता था कि नहीं महाराष्ट्र में Shiv sena का ही आधिपत्य है, वही रहेगी। लेकिन अब लगता है कि नहीं, अब नहीं हो सकता ऐसा। अब संजय राउत ने, बल्कि मैं तो फिर दोबारा बोलूंगी, जो बाला साहब ठाकरे हैं वो भी अगर देखते भी होंगे, कहते ना अगर देखते होंगे तो सोचते होंगे कि मैंने अपना, कहते ना मैंने अपना इतना बड़ा जो एम्पायर बनाया था, Shiv sena नाम से अपना एम्पायर बनाया था, वो इन लोगों ने मट्टी में डुबो दिया, नाम मिटा दिया। तो कहते एक बच्चा होता है, बच्चा अपने परिवार की पीढ़ी को ऊपर ले जाता है, चीजें ले जाता है। शायद ही अगर इस तरह के करते तो ये ऊपर ले जाते, लेकिन इन्होंने आज बिल्कुल नाम खत्म कर दिया।
मैम, एक हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए का ये मामला है, केंद्रीय एजेंसी इस पूरे मामले में जांच कर रही है। संजय राउत की न्यायिक हिरासत को बढ़ा दिया गया है, यानी कि कोर्ट कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को गंभीरता से ले रहा है, इसीलिए जुडिशियल कस्टडी जो है वो ED के लिए सौंपी गई है। पर विपक्षी पार्टियां एक तरफ कहती हैं कि संजय राउत निर्दोष हैं, जया बच्चन कहती हैं कि सिर्फ ग्यारह लाख रुपए के लिए गिरफ्तारी की गई है, राहुल गांधी कहते हैं कि जो Modi जी हैं वो कार्रवाई करा रहे हैं।
जो जया बच्चन जी बोल रही है कि उनके घर से इतना इतना सौ सौ अमाउंट मिला है, तो वो भी तो अमाउंट घोटाले का ही रखा था उनके घर पे। उनके घर पे कोई पेड़ तो था नहीं कि पेड़ से नोट निकल रहे थे, वो जितना पानी डाल रहे थे उतना पेड़ निकल रहा था। तो भाई घोटाले का पैसा निकला, घोटाला चाहे अरबों करबों खरोड़ कितने का भी हो, घोटाला घोटाला होता है। तो ये बात उनके दिमाग में बैठ जानी चाहिए। और जो कभी-कभी अलग सी स्टेटमेंट पास करती रहती हैं कि थाली में छेद हो गया, आज इन्होंने ये कर दिया, या फिर बॉलीवुड का सहारा लेके तुम लोग ऐसा कर रहे हो, बॉलीवुड को ही गंदा कर रहे हो। मैडम आप क्या कर रही हो, क्या कर रही हैं ये?
गुनाहगार को बचा रही। आपका ये मतलब नहीं है कि आप जिस पार्टी में हो आप उसी पार्टी का सपोर्ट करने लग जाओ। या कहते हैं ना, अगर हम इस टाइम पर देखिए, कोई भी आप राजनीतिक दल ले लो, हर बंदा क्या कर रहा है, Modi ने ये कर दिया, Modi ने वो कर दिया, BJP ने ये कर दिया, BJP ने वो कर दिया। तो ये सारे इकट्ठे होके, चाहे वो राहुल गांधी ले लो, राहुल गांधी को देखो, मेरी डिक्शनरी में Congress नाम का कोई वर्ड नहीं है और राहुल गांधी नाम का भी कोई वर्ड नहीं है, क्योंकि दोबारा से ये बात बोलूंगी, राहुल गांधी को हर चीज गोल्डन स्पून मिला है, ठीक है, वो गोल्डन स्पून ही नहीं इस्तेमाल कर पाया बंदा, तो वो उसकी तो कहते ना, उनकी मदर ने, जो Sonia Gandhi जी हैं, उन्होंने बहुत गलत उनको पे एक बर्डन डाल दिया है, बर्डन क्रिएट कर दिया है। जरूरी नहीं है कि नेता का बंदा, नेता का बच्चा नेता ही निकले, लेकिन आज के टाइम में क्या हो गया, ईजी हो गया, पढ़ो मत, आ, एक आईपीएस देख लो, एक एडवोकेट देख लो, एक जज देख लो, कितनी मेहनत करके निकलता है नेता, क्या क्या करके निकलता है नेता। पांचवी पास हो जाए तब भी नेता बन जाए, दसवीं पास हो जाए तब भी नेता बन जाए। तो बहुत इजी तरीका बन गया है कि भैया नेता का बच्चा नेता बने, क्योंकि मेहनत तो कर नहीं रहे। आप उस एम्पायर को नहीं बढ़ा पाए तो वो बंदे को डिक्शनरी में रखना चाहिए। तो इसकी बात तो मैं ना करती हूँ ना करना पसंद करती हूँ Congress पार्टी की।
संजय राउत की कार्रवाई को लेकर sharad pawar, जिनके हमेशा गुण गाया करते थे संजय राउत, अब sharad pawar ने भी इस गिरफ्तारी को लेकर कोई कमेंट करना बंद कर दिया है, यानी कि एनसीपी समर्थन नहीं कर रही है।
देखिए, एनसीबी समर्थन इसीलिए नहीं करेगी क्योंकि चोर चोर मुसेरे भाई होते हैं, तो वो चोर वो चोर सारे चोर मिलके मुसेरे भाई हो गए। अब जब उनको पता चल गया है कि भैया अब संजय राउत का तो सारा ना कहते ना वन पे वन परतें खुलती जा रही है, कहीं ऐसा ना हो ED मेरे पे भी आ जाए, तो अपना एक किनारा कर लो।
संजय राउत को लेकर मेरा एक लास्ट सवाल है कि संजय राउत की कितनी मुश्किलें और बढ़ने वाली हैं, क्योंकि कोर्ट की तरफ से अब न्यायिक हिरासत बढ़ा दी गई है, वहीं बीबी को ED की तरफ से समन भेज दिया गया है, ये जो और प्रवीण राउत की पहले ही गिरफ्तारी हो चुकी है, और भी लोगों को समन भेजा गया है इस पूरे मामले में। और जिस तरीके से संजय राउत की अभी एक ऑडियो भी वायरल हुई थी जिसमें वो एक महिला को यानी कि स्वप्ना पाटकर को धमका रहे थे, जो कि इस पूरे मामले की गवाह है संजय राउत के खिलाफ।
देखिए, अगर मैं एज एन एडवोकेट अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं तो मैं यही बोलूंगी, देखिए कोई भी अगर हम लीगल तरीके से देखें तो केस ना, हर केस फैक्ट की तरफ बोलता है, जिस तरह से फैक्ट होते हैं उस तरह से हो जाता है। अब मैं उसकी पर्सनल एडवोकेट तो हूँ नहीं कि मैं उसके हर केस जानती हूँ, जितना आपको पता है, जितना मीडिया के थ्रू पता है उतना ही मुझे मीडिया के थ्रू पता है। लेकिन जिस तरह से उन्होंने एविडेंस के साथ टेम्परिंग करी है, एविडेंस को भड़काया है, चीज़ें करी हैं, वो मीडिया होने की वजह से सबको सबके सामने आ गया। तो कहीं ना कहीं Sanjay Raut company and Sanjay Raut family, मैं कंपनी वर्ड इसलिए इस्तेमाल करूँ क्योंकि संजय राउत के साथ बहुत सारे लोग मिले हुए हैं। कभी भी कोई भी घोटाला होता है, कोई भी कांड होता है, छोटा सा भी बोलेंगे चोरी भी होती है ना, तो एक बंदा ताला खोलता है, एक बंदा घर में घुसता है और एक बंदा देखता है कहीं देख तो ले मुझे इधर उधर देख तो नहीं रहा, ठीक है। तो सेम ये भी जब घोटाले हुए हैं तो बहुत पूरी संजय राउत एंड कंपनी मिली पड़ी है, ठीक है। उन सबकी मुश्किलें होने वाली हैं तगड़ी, हवा होने वाली है इनकी टाइट। बस जनता से ये रिक्वेस्ट है कि अपने जो मुहिम है वो चलाते रहे और ये जेल में तो जाएंगे ही अगर इन्होंने ऐसा काम किया और फैक्ट जो बता रहे हैं।